दिखाते तेंगशा उससे बोलता है तो खुद ट्राई करके देख लो क्या होता है। और दिखाते हैं उसके बाद सुन के जो सुबह ही है ना वो तेंशा की तरफ देख के काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और कह रहा होता है, हे क्या तुम मुझे ब्लैकमेलिंग कर रहे हो, ब्लैकमेल कर रहे हो? दिखाते हैं तेंशा उसके बात सुन के कहता है क्या ब्लैकमेल, मुझे तुम जैसे लोगों को ब्लैकमेल करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। और उस जैंगयू से कह देना अगर वो इतनी परेशान है तो वो मेरे पास आए और उसे बोल देना कि वो मुझे ट्रिक करने के लिए रैंडम लोगों को ना भेजा करे। दिखाते हैं उसके बाद सुन के शिबू गुस्सा हो जाता है और तेंशा से कहता है क्या तुम मुझे एक रैंडम पर्सन के तौर पर रेफर कर रहे हो, आखिर ऐसा कहने वाले तुम होते कौन हो? और तुम तो बस एक बदमाश हो जो सिर्फ लड़ना जानता है। तुम सोसाइटी में एकदम लो लेवल पर रहोगे और हमेशा के लिए एक कचरा बन जाओगे। और सीबू आगे कहता है इस बीच जब मैं छोटा था मैं हमेशा ही अपने एज वालों के बीच में सबसे ज़्यादा आउटस्टैंडिंग पर्सन रहा हूँ। भले ही मैं अब अंडरवर्ल्ड के फॉर्चून गैंग के अंदर शामिल हो गया हूँ, लेकिन मैं अभी भी आउटस्टैंडिंग हूँ और एक दिन मैं तेंगशा गैंग में शामिल हो जाऊँगा और अंडरवर्ल्ड का बॉस बनूंगा। दिखाते हैं ये बात सुन के तेंगशा काफ़ी सरप्राइज होता है और बोल रहा होता है क्या तुम तेंगशा गैंग में ज्वाइन हो गए? दिखाते हैं सीबू बोलता है मेरे जैसे आउटस्टैंडिंग पर्सन के लिए ये तो नेचुरल है, मुझे तो सीसीटी की सबसे ज़्यादा पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन में शामिल तो होना ही चाहिए। और वैसे तुम जैसे बदमाश तो मेरे जूते साफ करने के भी लायक नहीं हो। दिखाते हैं तेंगशा उसके बात सुन के कह रहा होता है क्या तुम सीरियस हो? और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो तेंगशा है वो उसके कंधे के ऊपर हाथ रखता है और कहता है ऑल the best, जब तुम तेंगशा गैंग में शामिल हो जाओगे तो अपन फिर से बात करेंगे। और फिर दिखाते हैं तेंशा की बात सुन के सीबू को गुस्सा आ रहा होता है और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो सीबू है वो पलटता है और तेंशा को पंच मारने वाला होता है और कह रहा होता है आखिर तुम्हारे पास क्या राइट है, तुम तो सिर्फ एक कचड़ा हो, आखिर तुम जैसे कचड़े को मेरे को नीचा दिखाने की हिम्मत कैसे हुई। दिखाते हैं तेंशा फटाक से सीबू को एक पंच मार देता है जिसकी वजह से सीबू वहीं गिर जाता है। दिखाते हैं तेंशा सीबू से बोल रहा होता है तुम अपने बारे में बहुत ज़्यादा ही सोचते हो और तुम तो इस लायक भी नहीं हो कि मैं तुम्हें नीचा देखूं। और इस वाले एपिसोड का आप लोग यहीं पे एंड करते हैं और फिर इसके बाद मैं इसी में एक एक्स्ट्रा एपिसोड का एक्सप्लेनेशन करने वाला हूँ। ये वाला जो Gangster Boss का है ना, ये एक एक्स्ट्रा एपिसोड है जिसमें अपन को रियल चेंज को दिखाया जाएगा और मेरे को दिखाया जाएगा कि उनके रिलेशनशिप का बारे में और चेंज के बारे में बताया जाएगा कि लोग उसे बुली क्यों कर देते। तो यहाँ पे आप लोगों का ये एक्स्ट्रा एपिसोड होने वाला है, इसका मेन स्टोरी लाइन से कोई कनेक्शन नहीं, तो मैं इसी में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो अपना अपना एक्स्ट्रा क्या कहते हैं एपिसोड Gangster Boss का स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में अपन को मे को दिखाया जाता है जो कि चेंज को बुला रही होती है और बोल रही होती है चलो आप लोग साथ में फुटबॉल खेलते हैं। और फिलहाल अभी मैं एक बच्ची है और ज़्यादा छोटी। और फिर इसको तो मैं दिखाते हैं ये लोग साथ में खेलते हैं, सनसेट देखते हैं और बाय करते हुए वहाँ से चले आते हैं। और फिर इसके बाद हमें थोड़ा रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जो चेंज होंगे वो मेरे को इन्वाइट कर रहा होता है अपने घर पर केक खाने के लिए। और फिर यहाँ पे बीच में चेंज बोलता भी है मैंने सोचा था कि मेरी लाइफ ऐसी चलती रहे हमेशा के लिए एकदम परफेक्ट, लेकिन उस दिन के बाद। और फिर इसके बाद हमें उस दिन का सीन दिखाया जाता है कि चेन जोंग अपने घर पे पहुंचता है मैं के साथ, तो वहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं। चेन जोंग सोचा होता है यहाँ पे इतने सारे लोग क्यों हैं और मैं भी बोल रही होती है आखिर क्या हुआ है। और फिर इसके बाद हमें उन लोगों को दिखाया जाता है जो कि बातें करने लगते हैं कि मैंने सुना है कि वो एक गैंगस्टर था और उसने कुछ लोगों को मार दिया, ये तो कितना खतरनाक बात है। और यहाँ पे जिस लोग जिस जन की बात कर रहे हैं ना, तो ये हो सकता है कि चेंज के डैड हों पापा। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो अपना चेंज होंगे वो भी उनकी बातें सुन रहा होता है। वो लोग कह रहे होते हैं वो बंदा तो काफ़ी ज़्यादा पोलाइट दिखता था, मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि वो ऐसा कुछ कर सकता है। दूसरी बोल रही होती है मैंने सुना है कि उसकी पत्नी हॉस्टेज है। और फिर दिखाते हैं चेंज खड़ा खड़ा उनकी बातें सुन रहा होता है और फिर वो कहता है उस दिन के बाद से सब कुछ चेंज हो गया। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं लोग चेंज को देख के यही बात कहने लगते हैं कि ये तो मर्डरर का बेटा है, अरे तुम्हारे पापा तो मर्डरर थे, ऐसी ऐसी बात है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है चेंज स्कूल में रहता है, स्कूल में भी लोगों से परेशान करना शुरू कर देते हैं। बोल रहे होते हैं तुम आखिर स्कूल कैसे आ सकते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हारे पापा तो मर्डरर थे, तुम एक मर्डरर के बेटे हो। और ऐसा कहते हुए उसे बेंच से धक्का देकर गिरा देते हैं और कह रहे होते हैं अगर तुम कभी भी स्कूल आओगे और तुम हमें हर बार देखोगे तो हम तुम्हें हर बार पीटेंगे, इससे अच्छा है कि तुम स्कूल ही मत आओ, ऐसा मना करते हैं उसको स्कूल आने के लिए। और फिर दिखाते हैं चेंज भी उसको लड़के को धक्का देता है, फिर यहाँ पे फाइट शुरू हो जाती है, वो सब मिलकर चेंज को पीटने लगते हैं। और फिर तभी यहाँ पे मैं की एंट्री होती है जो कि उन लोगों को रोकती है और टीचर को भी बुला लाती होगी शायद। और फिर इसका तो दिखाते हैं टीचर उन लोगों को सभी बच्चों को रोकते हैं। दिखाते हैं मैं चेंजों को संभालती है और कह रही होती है चेंजों क्या तुम ठीक हो, वो सारे बच्चे बोल रहे होते हैं टीचर से, टीचर ये चेंजों था जिसने ये शुरू करा था। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो टीचर है वो चेंजोंग से बोलते हैं चेंजोंग खड़े हो जाओ अच्छे से और कल तुम अपने मम्मी पापा को बुला के लाना यहाँ पे। और फिर इसके बाद हमें रात का सीन दिखाया जाता है, चेंजोंग घर पर आता है, उसके घर पर कोई नहीं होता, वो आता है दरवाज़ा बंद करता है, बैग रखता है और वहीं बैठा बैठा रोने लगता है और इसी में रात के दो बज जाते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं उसके दरवाजे पे दस्तक होती है और फिर हमें दिखाया जाता है उसके दरवाजे पे मैं खड़ी रहती है जो कि चेंजोंग से कहती है चेंजोंग ये मैं हूँ, क्या तुमने खाना खाया, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाई हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं दरवाज़ा खुलता है और मैं रूम के अंदर आती है। जैसे वो अंदर आती है रूम के वो बोल रही होती है चेंजोंग आखिर तुमने इस रूम की लाइट बंद करके क्यों रखी हुई है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो लाइट चालू करने के लिए स्विच दबाती है बट चेंजोंग उसको रोक देता है और फिर यहाँ से उनका हाथ से हाथ टच हो जाता है और फिर दोनों ही थोड़े नर्वस हो जाते हैं। और जो चेंज होंगे वो उससे कहता है मैं नहीं चाहता कि लोगों को पता चले कि घर पर कोई है। दिखाते हैं मैं शर्माते हुए अपना से नीचे कर लेती है और बोलती है अच्छा। और फिर इसके बाद दिखाते हैं वो बोलती है खाना खा लो मैं अब यहाँ से जाती हूँ। और फिर ऐसा कहने के बाद वहाँ से चली आती होगी। और फिर इसके बाद हमें डायरेक्ट सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर चेंज को कुछ बंदे पीट रहे होते हैं और कह रहे होते हैं जितनी बार भी तुम हमें दिखोगे हम उतनी बार तुम्हें पीटेंगे, आखिर तुम्हारे स्कूल आने की हिम्मत कैसे होती है, तुम तो एक मर्डर के बेटे हो, ऐसी बात है। दिखाते हैं चेंज उनकी तरफ घूर के देखता है, दिखाते वो बंदा कह रहा होता है ओ तुम इतना दम है कि तुम मुझे आके दिखा रहे हो, मैं तो डर गया। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो बंदे उसको पीटना शुरू कर देते हैं। और फिर तभी यहाँ पे मैं आती है जो उन लोगों को रोकती है। दिखाते वो बंदा मेरे को देख के कह रहा होता है ब्यूटी तुम आ गई इसे बन बचाने के लिए हीरो बन के। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो मैं है वो उन लोगों से चिल्लाते हुए कहती है मैं टीचर से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी, इसलिए बेहतर हो गई तुम अभी रुक जाओ। दिखाते उसके बाद उनके वो बंदे नाराज़ हो जाते हैं और फिर वो मेरे को पकड़ लेते हैं और बोल रहे होते हैं तुम हर बार हमारे बीच में आ जाते हो कुत्तिया, इस बार हम तुम्हें अच्छा लेसन सिखाएंगे, एक सबक सिखाएंगे। और फिर तभी यहाँ पे दिखाते हैं चेंज बैग उठाता है और उनके मुंह पे फेंक कर मारता है जो भी मेरे को पकड़ा था और बोल रहा होता है उसे जाने दो। दिखाते उस बंदे के मुंह पे बैग पड़ता है और वो वहीं ढेर हो जाता है। दिखाते चेंज फटाक से खड़ा होता है, अपना बैग पकड़ता है, मेरे को पकड़ता है और वहाँ से भाग लेता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है चेंज मेरे को अपने साथ भगाते हुए ले जा रहा होता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो तीनों भी उन लोगों के पीछे पड़ चुके रहते हैं बट वो लोग कहीं पे छुप जाते होंगे शायद। दिखाते चेंज कह रहा होता है अभी हमें यहीं पे रहना चाहिए। और फिर दिखाते वो मैं की तरफ घूमते हुए कहता है तो वो लोग चले गए। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो मैं और चेंज होंगे वो थोड़े ज़्यादा करीब हो जाते हैं शायद थोड़ा बहुत। तो ये देख के जो दोनों है ना वो शर्माना शुरू कर देते हैं और फिर घूम के खड़े हो जाते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो मैं है वो चेंजोंग से कहती है, क्या मैंने तुमसे स्कूल के बाद मेरे साथ घर चलने के लिए नहीं कहा था, तुम स्कूल से पहले क्यों चले गए? दिखाते चेंजोंग उससे बोलता है, मैं कुछ खरीदना चाहता था क्योंकि तुम्हारा बर्थडे आ रहा है, देखो मैं ये तुम्हारे लिए लाया हूँ। और ऐसा कहते हुए वो बॉक्स उसको दे देता है। उसके अंदर एक हेयर क्लिप रहती है जो कि फॉक्स शेप की लेती है। दिखाती है देखिए जो मैं है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और कह रही होती है तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया चेंग, ये गिफ्ट मुझे बाकी में बहुत ज़्यादा पसंद आया। दिखाते मैं चेंजोंग से कहती है मेरे पास भी तुम्हें देने के लिए गिफ्ट है। दिखाते चेंजोंग कह रहा होता है अरे ये चॉकलेट ही क्यों? दिखाते मैं उससे कहती है तुम तो डमी हो, आज के दिन चॉकलेट देना ज़रूरी है। चेंजोंग कहता है हो। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं और साथ में घर जाने लगते हैं। और जो मैं है वो उसे कह रही होती है तुम अब फिर भी अब फिर कभी फाइट मत करना। चेंजोंग कहता है अच्छा ठीक है समझ गया। और फिर यहीं पे अपना ये एक्स्ट्रा एपिसोड एंड हो जाता है। I hope आपको ये एक्स्ट्रा एपिसोड पसंद आया होगा। अगर आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कैसा लगा। इस वाले एपिसोड में अपन को चेंजोंग के बारे में बताया गया और मैं और चेंजोंग के रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया थोड़ा बहुत। सो अब आगे के एपिसोड में अपन आगे के स्टोरी कंटिन्यू करेंगे, जहाँ पे अपन को देखने को मिलेगा जो क्या कहते हैं सिबो ये ना उसको टेंशन ने पंच मारा था, तो अब वो क्या कहते हैं उसके पास जाएगा सिस्टर यू के पास, और उससे जाके क्या कहता है वो तो नेक्स्ट एपिसोड में ही पता चलेगा अपन को।